देखिए, यह नाम India हमें दिया गया है। ये एक अंग्रेजी नाम है। ये प्रभुत्व स्थापित करने की तकनीक है। आपको यह देखना चाहिए कि जब वो अफ्रीका से गुलामों को लाए तो बंदरगाह पर सबसे पहले उन्होंने अफ्रीकियों का नाम बदल दिया। कुकू, टुबू, नोनू, पुपो, कुछ ऐसे नाम रखे गए। अगर मैं आपको पद्मनाभन कहता हूँ तो आप ऐसे खड़े होंगे। मैं आपको कुकू कहूँ तो आप पहली चीज होती है एक अर्थहीन नाम देना, जिसका कोई, क्योंकि एक इंसान यादों से, इतिहास से, संस्कृति से बनता है। एक ऐसा नाम जिसका कोई सांस्कृतिक आधार नहीं है, एक ऐसा नाम जिसका कोई महत्व नहीं है, एक ऐसा नाम जो आपके अंदर गर्व पैदा नहीं करता, मैं आपको उस तरह का नाम दूँगा, क्योंकि ये प्रभुत्व स्थापित करने की तकनीक है। इस देश में दो, तीन या शायद पाँच प्रतिशत लोग अंग्रेजी भाषा बोलते हैं, लेकिन देश का नाम अंग्रेजी में है। इसका अंग्रेजी न बोलने वाले किसी भारतीय के लिए कोई मतलब नहीं है। India,
Bharat has a power to it.
भारत में एक शक्ति है, क्योंकि इसके दो पहलू हैं। जब हम कुछ बोलते हैं तो ध्वनि पैदा होती है। अर्थ सिर्फ मानसिक होता है, उसे आप अर्थ देते हैं, है ना? हाँ या ना? अभी मैं कुछ बोलता हूँ, ये सिर्फ एक ध्वनि है। अगर आप ये भाषा नहीं जानते तो ये सिर्फ एक ध्वनि है। अर्थ बस आपके दिमाग में बनता है। अर्थ का महत्व कम है, ध्वनि महत्वपूर्ण है। आप भारत का उच्चारण करके देखिए कि आपके अंदर कैसे स्पंदन पैदा होते हैं। आप India कहकर देखिए कि आपके अंदर कैसे स्पंदन पैदा होते हैं। दो दिनों के लिए इसे अपना जप बना लीजिए। एक दिन आप सिर्फ India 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 कहिए, अगले दिन बस भारत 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 कहिए। बस देखिए कि आपके सिस्टम के साथ क्या करता है, फिर आप तय कीजिए।